मढ़ौरा के पियरपुरवा गांव में मक्के की खेत में मिली युवक की शव। युवक गांव के ही मुखबधिर दिलीप पंडित बताया जाता है, जो कल देर शाम से ही गायब था, जिसे परिजन ढूंढ रहे थे। सुबह मक्के के खेत में उसका शव बरामद हुआ। घटना की सूचना पर पहुंची मढ़ौरा पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। बताया जाता है कि युवक मुकबधिर दिलीप पंडित देर शाम शौच के लिए जिस खेत में गया था, उस खेत में चारों तरफ करंट से घेरा हुआ था और उसी के कारण करंट की चपेट में आने से युवक की मौत हो गई। छपरा के मांझी विधायक सत्येंद्र यादव के खिलाफ दर्ज हत्या के मामले की सुनवाई पूरी, 28 मार्च को होगी फैसला। एमपी एमएलए स्पेशल कोर्ट में कोपा थाना कांड संख्या चौवन बाय दो हज़ार सात पतीला ग्राम निवासी तथा जेडीयू नेता तारकेश्वर सिंह हत्याकांड में आएगा फैसला। छपरा में एक बार फिर अपराधियों ने आपराधिक घटना को अंजाम दिया है। राजद नेता सुनील राय के अपहरण का सीसीटीवी भी सामने आया है, जिसमें साफ तौर पर देखा जा सकता है कि पाँच से छह की संख्या में नकाबपोश अपराधी हथियार के बल पर सुनील राय को सफेद रंग के स्कॉर्पियो में बैठाकर चले जा रहे हैं। सुनील राय का अपहरण उनके साढ़ा स्थित कार्यालय से हुआ है। कार्यालय में लगे सीसीटीवी में सभी वारदात कैद हो गया है, लेकिन अहले सुबह कार्यालय से अपहरण चर्चा का विषय बना हुआ है। सुनील राय अपने आवास में रहते हैं, जो कार्यालय से 700 मीटर की दूरी पर है। इतनी सुबह कार्यालय को कैसे पहुंचे, इसका चर्चा जोरों पर है। फिलहाल पुलिस सीसीटीवी के आधार पर जांच कर रही है। जन सुराज पदयात्रा के दौरान सारण के एकमा प्रखंड में एक आम सभा को संबोधित करते हुए प्रशांत किशोर ने कहा कि लोग कुर्ता पैजामा पहने लोगों को देखकर गिड़गिड़ाने लगते हैं, भैया राशन कार्ड बनवा दो, भैया नाले बनवा दो, इंदिरा आवास नहीं मिल रहा, वृद्धा पेंशन नहीं मिल रहा। आप ऐसे मांगते हैं जैसे अपना अधिकार नहीं, भीख मांग रहे हो। जब देश आज़ाद हुआ तो महात्मा गांधी जी और अंबेडकर जी ने आप सबको अधिकार दिया कि आप अपना राजा चुन सकते थे, लेकिन अपनी गलती की वजह से राजा चुनना तो दूर भिखारी बनकर रह गए हैं। सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र मशरक में महिला चिकित्सक की पदस्थापना लंबे समय से नहीं होने से इस क्षेत्र की महिला मरीजों को काफी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। महिला चिकित्सक के नहीं रहने से महिला मरीज अपनी समस्याएं अन्य चिकित्सकों को खुलकर नहीं बता पाती है। एएनएम से समस्या साझा तो करती है, किंतु संतुष्ट नहीं हो पाती है। वहीं लंबे अरसे से एक महिला चिकित्सक नहीं होने से दो लाख से ज़्यादा की आबादी अपने स्वास्थ्य को लेकर परेशान रहती है। वहीं ग्रामीण क्षेत्रों की महिलाएं झोला छाप चिकित्सक पर निर्भर हो जाती है।
सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र मशरक में सभी चिकित्सक पुरुष ही कार्यरत है। वहीं ड्यूटी के लिए महिला चिकित्सक तो छोड़िए, पुरुष चिकित्सक भी भारी कमी है। सारण स्नातक चुनाव का बिगुल बज चुका है। सभी प्रत्याशी अपने नामांकन के साथ क्षेत्र में पूर्णजोर तरीका से भ्रमण शुरू कर दिए हैं। एनडीए के प्रत्याशी के तौर पर सारण स्नातक क्षेत्र के प्रत्याशी महाचंद्र प्रसाद सिंह लगातार क्षेत्र का भ्रमण कर कर सभी वोटरों से मिलकर अपने पक्ष में मतदान करने को लेकर अपील कर रहे हैं। आपको बताते चले कि महाचंद्र प्रसाद सिंह विगत छह वर्षों को छोड़कर लगातार 36 वर्षों तक सारण स्नातक क्षेत्र का प्रतिनिधित्व कर चुके हैं। उनका मानना है कि विगत 36 वर्षों में क्षेत्र के लोगों के लिए उम्मीद से अधिक विकास कर चुके हैं। लगातार क्षेत्र की जनता के बीच रहकर जनता के हक के लिए कार्य करते रहे हैं। जनता बाजार थाना क्षेत्र में दो युवकों ने एक नाबालिग विक्षिप्त बच्चे के साथ किया सामूहिक दुष्कर्म। पीड़ित के मलद्वार में बैगन डाल दिया। घटना की सूचना पीड़ित ने पुलिस को दिया और पुलिस अभिरक्षा में इलाज के लिए सदर अस्पताल भेजा है।